हेल्थ चैनल में आपका फिर्श स्वागत है आज का एपिसोड बहुत ही इंपोर्टेंट है क्योंकि आज मैं आपको एक बहुत ही प्रैक्टिकल जानकारी देने वाला हूं आज मैं आपको मरोडफली का काढ़ा किस तर से बनाते हैं वो बना करके प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं और उसका सेवन किस तर से किया जाता है काढ़े के अलावा अगर करना चाहे तो वो भी मैं आपको बताऊंगा इस एपिसोड में तो अगर आपको मरोडफली की पहच और उसके बड़े डीटेल में जो मैंने पहचान कराई हो वही है, वो आप देख सकते हैं, तो आईए देखते हैं. मैं आपको बता दू, अगर आपको जडीबुटियों के बीच चाहिए, तो कुछ-कुछ जडीबुटियों के बीच मैं विशालसाथे.me पे प्रवाइड करने लगा हूँ, आपको कुछ जडीबुटियों के सीट्स चाहिए, तो इस वेबसाइट पे जाएए, तो आगे बढ हुआ है, नाम है क्यूट लाइफ विट एच्पी, इनके बहुत ही ग्यानवर्दक एपिसोल्स होते हैं, बहुत इंफर्मेटिव एपिसोल्स होते हैं, मैं रेगुलर्ली वाच करता हूँ, मैं भी अपना ग्यान बढ़ाता हूँ, इनको देख करके, तो ये आज हमें दिख में दे रहा हूँ, वहाँ जाकर के आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं, आज हम मरोड फली का काड़ा बनाने जा रहे हैं, ये देखे, इसको मरोड फली बोलते हैं, तो आइए देखते हैं, हम मरोड फली का काड़ा कैसे बनाते हैं, सिर्फ एक ही मलोड फली चाहिए, दो गलास पानी में हम मलोड फली का काड़ा बनाएगे, यह देखिए, यह दो गलास पानी में हमने सिर्फ एक ही मलोड फली दाली हुई है, एक आधा गलास रह जाए तब तक उबालते रहिए, बलके आधा गलास हो जाए तब उसको छन्नी से चान ले, अब इसे थंडा होने के बाद पीए, थंडा होने के बाद अब इसे पीए, इसके अलावा एक मलोड फली को ले करके आप सिल्बटे पे घिस सकते हैं, थोड़ा पानी डाल करके, जिस तरह से चन्न घिसते हैं, और उसके बाद उसमें थोड़ा सा शेहड ड्याल करके, और फिर इसका सेवन कर सकते हैं, इस तरह से भी इसका सेवन किया जाता है, अगर आपको यह वीडियो पसंद रहा है, तो इसे लाइक किजिए, और अगर आपने हेल्थ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अगले एपिसोड तक विशाल साथे को दीजिए इजाज़त, बाई! बाहे है, बाई प्राइब कर से दो कि अगले घूनी पर वसंद आे हैं।